बिल्कुल, और यहाँ पे आइए सीधे रुख करते हैं, भाजपा की एक प्रेस वार्ता यहाँ पर आयोजन किया जा रहा है।
तो निर्ममता बनर्जी को नहीं आई। और अगर आप वो सुनवाई सुनते तो आप देखते किस तरह से संविधान का रक्षक और दूसरी तरफ संविधान का भक्षक, इसके बीच लड़ाई हो रही थी। संविधान का रक्षक सर्वोच्च न्यायालय था, भारतीय जनता पार्टी जिसने जमीन पर जो जनता है पश्चिम बंगाल की उसके साथ इंसाफ की लड़ाई लड़ी है। जो भारत और पश्चिम बंगाल की जनता है वो रक्षक बन गई संविधान की, और भक्षक निर्ममता बनर्जी जो कि मुख्यमंत्री है पश्चिम बंगाल की, गृह मंत्री का विभाग है और स्वास्थ्य मंत्रालय है उनके पास, वो भक्षक बनी हुई है। उनको शर्म नहीं आ रही है किस तरह से उन्होंने यह सही नहीं समझा कि वो पीड़िता के परिवार के साथ खड़ी हो, वो रेपिस्ट के साथ खड़ी हो सकती है। आज पहले मैं तीन बड़ी बातें जो कि सर्वोच्च न्यायालय ने प्रश्न किए हैं ममता बनर्जी सरकार से, उसको उजागर करूंगा और फिर आपको उसका निष्कर्ष और क्या निकल के आता है वो बताना चाहूंगा। सबसे पहले ये टिप्पणी भारत के मुख्य न्यायाधीश जो कि supreme court के तीन जजेस की बेंच में बैठे थे, सुनवाई कर रहे थे, उन्होंने पूछा, और मैं कोट कर रहा हूं, जो रिपोर्टिंग आई है, अभी ऑर्डर नहीं आया है। The honourable chief justice of India says there was at least a 14 hour delay to register the FIR. Number one, अगर कोई हीनस क्राइम होता है, कॉग्निजेबल ऑफेंस, संज्ञेय अपराध होता है, तो यह पुलिस की जिम्मेदारी है कि तुरंत एफआईआर दर्ज की जाए। यहां पे एक अननेचुरल डेथ की एंट्री करते हैं, और यह बात हमने बड़ी प्रमुखता से हर मंच से उठाई, चाहे वो राष्ट्रीय मंच हो भारतीय जनता पार्टी का, चाहे प्रदेश का मंच हो। आज मोहर लगी है कि भारतीय जनता पार्टी वो पार्टी है जो चाहती है कि पीड़िता के परिवार को इंसाफ मिले और हर जो हमारी बहन है पश्चिम बंगाल में वो सुरक्षित हो। सर्वोच्च न्यायालय ने जब यह पूछा, क्या अभी भी ममता बनर्जी आप अपने पद पर बनी रहना चाहती हैं? क्या यह सिद्ध नहीं हो गया कि आप विफल रही? क्या यह आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है कि आप इस्तीफा दें? और इस्तीफा क्यों? इस्तीफा इसलिए जिससे एक निष्पक्ष जाँच हो सके, जिससे अगर विवेचना के दौरान ये साक्ष्य आते हैं सामने कि आपने लापरवाही तो करी ही, साथ में आप लिप्त थी, आपको पता था क्या हो रहा और आपने उसको रोकने का प्रयास नहीं किया और साथ में जो साक्ष्य है उसको नष्ट करने का प्रयास किया, तो फिर आपका पॉलीग्राफ टेस्ट और आपकी arrest. I repeat, the polygraph test of the chief minister Mamata Banerjee as well as the arrest of Mamata Banerjee could be imperative to ensure that there is justice given to the family members of the deceased and to every citizen of the country. This is the demand of the people of West Bengal, and the Honorable Supreme Court has made this scathing remark, unveiling the dirty face of Mamata Banerjee. Second, जो बड़ी महत्वपूर्ण बात है, पोस्टमार्टम, ये उजागर हम लोग पहले भी कर चुके हैं, आज दोबारा दोहराऊँगा। मृतक पीड़िता का पोस्टमार्टम किसी दूसरे मेडिकल कॉलेज में होना चाहिए था, लेकिन जल्दबाजी में, आनन फानन में वो आरजी कर मेडिकल कॉलेज में ही कराया जाता है। और सबसे बड़ी बात, और ये आज सुनवाई में आया है, उसका जो चालान है, जो ये बताएगा कि कितने बजे पोस्टमार्टम हुआ है, तो honourable chief justice of India ने स्वयं ये पूछा, why is the postmortem report challan missing from the records? क्यों? क्या उस चालान से ये स्पष्ट हो जाता कि ममता बनर्जी उनके चहेते पुलिस कमिश्नर, जिन्होंने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया है, वो जो पूर्व में प्रिंसिपल रहे आरजी कर मेडिकल के, जिनको अब अरेस्ट कर लिया गया, उनको बचाने का प्रयास कर रही थी। जो एक अरेस्ट हुई है उस आरोपी को बचाने का प्रयास कर रही थी। क्यों चालान मिसिंग है? जब कलकत्ता उच्च न्यायालय ने स्पष्ट कहा कि सारा रिकॉर्ड, सारा सारा रिकॉर्ड, फाइल से लेके उसके अंदर के जो कागज है वो भी, वो धागा भी जिससे आप सिलते हैं फाइल, सब का सब सीबीआई को दे दे, तो चालान मिसिंग कैसे हो गया? ममता बनर्जी जी कृपया करके ये बताइए हमें। और इसके साथ यह भी बड़ा महत्वपूर्ण है, सीसीटीवी फुटेज। आप सब पत्रकार हैं, हमारी लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है सीसीटीवी फुटेज, जिससे यह पता चलता कि कितने बजे आरोपी अस्पताल में आए, अंदर गए, दुष्कर्म किया, कब निकले और कितने लोग निकले और किसने सबूत मिटाने का प्रयास किया। आपको जान के आश्चर्य होगा, बेशरम, निर्लज, गैर जिम्मेदार मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, उनकी पुलिस केवल 27 मिनट का सीसीटीवी फुटेज देती है सीबीआई को, केवल 27 मिनट का। क्या पूछा नहीं जाएगा? ये जो घटना हुई उससे पहले का, उसके बाद का, कई घंटों का सीसीटीवी फुटेज आवश्यक है कि जांच हो सके, निष्पक्ष जांच हो सके। तो 27 मिनट का केवल क्यों दिया गया? ये तीन बड़े प्रश्न हैं और ये प्रश्न जो हमने पूछे हैं, आज मैं इतना ही कहूंगा, निर्ममता बनर्जी झूठी ममता बनर्जी बन गई है। पुलिस कमिश्नर को हटाने का उनका मन नहीं है, उनकी मंशा नहीं है। हमने मांग करी है ममता बनर्जी जी, पहला तो आप तुरंत इस्तीफा दें, दूसरा ऐसे पुलिस कमिश्नर को जो कि पश्चिम बंगाल की महिलाओं को सुरक्षित नहीं रख सकता है, आपको इस्तीफा देना चाहिए या उनको बर्खास्त करिए।
तीसरी बड़ी बात है, ममता बनर्जी, अगर आपके पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है, हम सब चाहते हैं, पश्चिम बंगाल की जनता चाहती है कि आप अपने फोन का पूरा कॉल रिकॉर्ड, पुलिस कमिश्नर का पूरा कॉल रिकॉर्ड, जो प्रिंसिपल एक्स हटाया गया उसका पूरा कॉल रिकॉर्ड सार्वजनिक करिए। जनता को पता होना चाहिए कितनी बार आपने बात करी उस सुबह। और जब हमारी बहन के साथ ये दुष्कर्म हो रहा था, क्या आप षड्यंत्र रच रही थी? आपकी चिंता आपकी कुर्सी को लेके है, हमारी चिंता महिला अस्मिता बरकरार रहे, पीड़िता के परिवार को इंसाफ मिले, इसको लेके है। और ये विचारधाराओं की लड़ाई है। जैसा मैंने कहा, रक्षक वर्सेस ममता बनर्जी भक्षक। और इंसाफ तो मिलेगा, इंसाफ तो हम लेके रहेंगे। आप कितना भी प्रयास करिए साक्ष्य मिटाने का, जो गवाह हैं उनको डराने का, डॉक्टरों पे कार्रवाई करने का, लेकिन हम अपना काम करते रहेंगे। इसके बाद एक बिंदु और बहुत अहम है। मृतक पीड़िता के माता पिताजी, उन्होंने स्वयं कहा है कि पश्चिम बंगाल की पुलिस ने हम पे दबाव बनाया और कुछ मीडिया चैनल्स में यह भी आया कि रुपया देकर मामले को रफा दफा करने के लिए कहा। और तीसरी बात, जो कंप्लेंट दी जाती है, that is an account, it is a version given by the person, the informant who is giving these details. यहां पे पुलिस ने खुद ही कंप्लेंट लिख दी, कितनी सच्चाई उसमें लिखी गई होगी। और देखिए, हद तो तब हो गई, ममता बनर्जी के इशारे पर उनके भतीजे जो कि सांसद भी हैं, अभिषेक बनर्जी, ये झूठ फैला रहे थे। ये डॉक्टर्स के खिलाफ, जिनको ये सुरक्षित नहीं रख पाए, आरोप लगाने लगे। तो डॉक्टर्स का एक प्लेटफॉर्म है, joint platform of doctors West Bengal, इन्होंने मांग करी है कि अभिषेक बनर्जी तुरंत इस्तीफा दें क्योंकि ये झूठ का प्रचार कर रहे हैं। और झूठ यह कि अभिषेक बनर्जी ने कहा कि पेशेंट की मौत हो गई क्योंकि वो तीन घंटे तक ब्लीड करता रहा, खून निकलता रहा और डॉक्टरों ने उसको चिकित्सा प्रदान नहीं करी, और यह असत्य निकला। वो लेटर मेरे हाथ में है। मैं केवल इतना ही कहूंगा ये कैसी झूठी ममता है, ये कैसे झूठे अभिषेक बनर्जी हैं, ये कैसी झूठी टीएमसी है गुंडों की। जिन डॉक्टर्स की सुरक्षा आपको करनी थी, आप उनको ही झूठे आरोप लगाकर अरेस्ट कर रहे हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। और अंत करूंगा एक बात और उजागर करके कि आज सर्वोच्च न्यायालय ने भी बिल्कुल स्पष्टता से यह कह दिया है, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, जो महिलाएं हैं, उनका विश्वास सरकार पर से हिलना नहीं चाहिए, उनको सुरक्षा प्रदान करिए। उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी ममता बनर्जी आपकी है, आप क्या करेंगे? ये एक बड़ा सवाल है। ये जो चार बिंदु सर्वोच्च न्यायालय ने आज सुनवाई के दौरान टिप्पणी करी है, ये जनता की मांग है और इसीलिए इसको आपके समक्ष हमने रखा है। बहुत बहुत धन्यवाद।
कोई प्रश्न हो तो सादर आमंत्रित है।
तो भाजपा का ममता सरकार पर बड़ा हमला, यहां पर भाजपा सीधे सवाल उठाते हुए आज कोलकाता कांड पर supreme court में बेहद अहम सुनवाई, जहां पर supreme court ने सीधे तौर पर कोलकाता सरकार और कोलकाता पुलिस के रवैये पर, उनकी जांच पर तीखे सवाल उठाए हैं। अहम सवाल यहां पर निकल कर आ रहे हैं कि किस तरह से लापरवाही बरती गई इस पूरे मामले को लेकर, वो लापरवाही थी, चूक थी या जानबूझकर इस मामले को निपटाने की कोशिश की गई कोलकाता राज्य सरकार की ओर से या फिर कोलकाता पुलिस की ओर से। यहां पर तीखे सवाल उठाती हुई भाजपा, भाजपा के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि संविधान के रक्षक और उसके भक्षक के बीच की ये लड़ाई है और ये आम जन की लड़ाई है, कोलकाता वासियों की लड़ाई है, हर महिला की लड़ाई है, जिसको लेकर भाजपा यहां पर जमीन पर उतरती नजर आ रही है। और जो पूरा रवैया रहा है कोलकाता राज्य सरकार का और कोलकाता पुलिस का, उस पर अब जो सवाल उठ रहे थे उसका यहाँ पर supreme court में भी इस बात को माना है। ऐसे में क्या कुछ करती नजर आएगी कोलकाता सरकार, ये देखने वाली बात होगी। किस तरह से इस पूरे मामले को रफा दफा करने की, निपटाने की और उस पर पर्दा डालने की कोशिश यहाँ पर कोलकाता सरकार की रही है, ममता बनर्जी की रही है, वो यहाँ पर supreme court में भी उसकी पोल खुलती हुई नजर आई है। तो भारतीय जनता पार्टी की प्रेस वार्ता यहाँ पर, जहां पर अहम सवाल उठाते हुए मिड डे प्राइम में यहाँ पर खबरों का सिलसिला आगे बढ़ा रहे हैं हम। हम यहाँ बात कर रहे थे कि किस तरह से आ, जो आ, भारत आ, है वो रक्षा क्षेत्र में संविधान आत्मनिर्भर होते हुए आगे बढ़ रहा है, उसी पर हम यहाँ पर आगे बात करें कि कैसे आज अहम एमओ।